जय हिंद दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि pakistan cricket team पिछले कुछ महीने से काफ़ी अस्थिर है। केवल चार महीनों में ही दो बार टीम का कप्तान बदला जा चुका है। pakistan cricket board ने हाल ही में शाहीन शाह अफरीदी को चेंज करके वापस से babar azam को एक बार फिर से टीम की कमान सौंप दी है। इससे मगर शायद pcb को बाबर की योग्यता पर पूरा भरोसा नहीं है, इसलिए अब उनकी नज़रें भारत को चैंपियन बनाने वाले दिग्गज पर है। दरअसल pcb ने शनिवार को आधिकारिक रूप से रेड बॉल और व्हाइट बॉल प्रारूप के लिए कोच के पदों का विज्ञापन जारी किया है। इसके अनुसार उम्मीदवार 15 अप्रैल तक आवेदन कर सकते हैं। उम्मीदवारों के पास न्यूनतम केवल दो कोचिंग की पात्रता होने के अलावा घरेलू, अंतर्राष्ट्रीय या फिर फ्रेंचाइजी टीम को कोचिंग देने कम से कम पाँच साल का अनुभव होना चाहिए। हालांकि pcb के एक सूत्र ने खुलासा किया है कि बोर्ड गैरी कर्स्टन और जैसन गिलेस्पी को कोच बनाना चाहता है और उन्हीं के आवेदनों का इंतजार भी कर रहा है।